नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आखिर कौवे से जुड़ी यह खबर जो कि आपने कभी ना कभी सुना होगा कि अगर किसी के सर पे कौवा मार देता है तो एक झूठी खबर उसके घर वालों के पास भेजा जाता है कि जिस व्यक्ति को कौवा मारा है वह व्यक्ति मर गया है। जब यह खबर उसके घर वालों के पास जाती है तो उसके घर वाले खूब रोते हैं, लेकिन कुछ देर के बाद उन्हें बता दिया जाता है कि नहीं, कौवा मारा था इसलिए यह झूठी खबर आप लोगों तक पहुंचाई गई। तो क्या यह झूठी खबर बताने से लोगों की मृत्यु टल जाती है? दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो से, क्योंकि आज हम आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं कि क्या है सच्चाई और क्या है इसका महत्व। नंबर एक, शकुन शास्त्र। भारतीय समाज शकुन अपशकुन की अवधारणा को बहुत ज़्यादा महत्व देता है। अगर ये कहा जाए कि एक भारतीय का जीवन इन सब बातों से बहुत मजबूत तरीके से जुड़ा हुआ है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। बहुत से लोग तो ये भी मानते हैं कि ये शकुन ही हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं से परिचित करवाते हैं। नंबर दो, ज्योतिष में शकुन। शकुन अपशकुन जैसी विद्या कोई आज की अवधारणा नहीं है, वरन महाभारत समेत बहुत से धर्म ग्रंथों में इससे जुड़े प्रमाण मिलते हैं। ज्योतिष में भी इसे प्रमुख तरीके से स्वीकार किया गया है। नंबर तीन, कितने प्रभावी हैं आप खुद ही देख लीजिए। आपकी दिनचर्या इस सब बातों से किस हद तक प्रभावित होती है, तो आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा कि क्या वाकई ये शकुन अपशकुन हमारे लिए इतने ज़्यादा महत्व रखते हैं। नंबर चार, लोगों की अपनी अपनी मान्यताएं हैं। यूं तो भारत में बहुत सी चीज़ों से जुड़े ये शकुन अपशकुन, लेकिन स्थान, समाज और समुदाय के हिसाब से इनमें थोड़ी बहुत फेरबदल संभव है। मसलन जो चीज़ एक समुदाय के लिए शकुन है वो दूसरे के लिए अपशकुन हो सकती है, या ऐसा भी संभव है दूसरे समुदाय में उस चीज़ का कोई अर्थ ही ना हो। नंबर पाँच, इंसान और अन्य रचनाएं। इंसान को प्रकृति की देन कहा जाता है और यकीन मानिए प्रकृति की अन्य रचनाएं जैसे पेड़ पौधे, पशु पक्षी आदि इंसान के जीवन को महत्वपूर्ण तरीके से प्रभावित करते हैं। इन्हीं तरीकों में शामिल है शकुन अपशकुन की विद्या।
नंबर छह, कौवे का सिर पर बैठना। पुराने समय में यह परंपरा थी कि अगर किसी के सिर पर कौवा बैठ जाए तो वह अपने रिश्तेदार को झूठा पत्र लिखकर अपनी मौत की जानकारी देता है। नंबर सात, मौत की झूठी खबर। मौत की झूठी खबर सुनकर उसके परिजन उसकी मौत का शोक करते हैं और फिर उसी दिन दूसरा पत्र भेजा जाता है कि यह एक झूठी खबर थी, क्योंकि उसके सिर पर कौवा बैठ गया था। नंबर आठ, परंपरा। कहते हैं ऐसी झूठी खबर उड़ाने से कौवे द्वारा लाया गया संकट दूर हो जाता है। बहुत सी जगहों पर आज भी यह परंपरा निभाई जा रही है। नंबर नौ, किंतु हकीकत कुछ और ही है। काक भुसुंडी जी श्री राम के परम भक्त थे। उन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान भी प्राप्त था। वर्तमान काल में सभी कौवों को काक भुसुंडी जी का ही प्रतिरूप माना जाता है। सच ये है कि यदि कौवा किसी के सिर पर बैठकर चोंच मार दे तो परम अशुभ व अनिष्ट का संकेतक है, किंतु यदि कौवा केवल सिर पर बैठे तो परम शुभ होता है। नंबर दस, कौवा सिर पर बैठे तो कार्य सिद्ध होता है। काक भुसुंडी के प्रतिरूप कौवे को वैसे भी अशुभ कैसे माना जा सकता है? ये एक वरदान है कि कौवा सिर पर बैठे तो बहुप्रतीक्षित कार्य एक वर्ष के भीतर सिद्ध होती है। ये बिल्कुल अनुभूत लक्षण है जिसको सामान्य रूप से सफल पाया गया है। नंबर ग्यारह, यह तो बस एक चर्चा थी, इसलिए आपको बताते चलें कि शास्त्रों के अनुसार पशु पक्षी और स्वयं इंसान से जुड़े कैसे शकुन अपशकुन पर हम विश्वास करते हैं। नंबर बारह, एशिया के बहुत से देशों में कौवे को संदेशवाहक माना जाता है और किसी के घर की छत पर उसके बोलने से अर्थ है घर पर मेहमानों का आना। नंबर तेरह, कौवे का महत्व। कौवे का महत्व यही समाप्त नहीं होता, बल्कि श्राद्ध, जो कि हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण संस्कार है, में भी कौवे की भूमिका अद्भुत है।
नंबर चौदह, पूर्वजों के लिए भोजन। श्राद्ध के दिन लोग अपने मृत परिवार वालों तक भोजन पहुंचाने के लिए कौवे का ही सहारा लेते हैं और ऐसा माना जाता है कि अगर कौवा उसके लिए रखा गया भोजन खा लेता है तो इसका अर्थ यह है कि भोजन पूर्वजों तक पहुंच जाता है। नंबर पंद्रह, कौवे का देर करना। अगर कौवा देर से खाना खाने आता है या खाने के पास बैठने के बावजूद भी खाना नहीं खाता तो इसका अर्थ पूर्वजों की नाराजगी है। नंबर सोलह, यात्रा पर जाना। अगर आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं और आपको कोई टूटी खाट लाता हुआ दिखाई दे या गधा आपके बाईं तरफ से बोलता सुनाई दे तो इसका अर्थ है जिस काम के लिए आप जा रहे हैं वो भंग हो जाएगा। नंबर सत्रह, कुत्ते का भूमि पर लोटना। भूमि पर लेटा कुत्ता अगर अपने कान फरफराता है या दो बिल्लियाँ लड़ती हुई दिखाई दे, गिरगिट दिख जाए तो यह बड़े अपशकुन माने जाते हैं। नंबर अठारह, निसंतान स्त्री। इसके साथ ही साथ निसंतान या विधवा स्त्री, चमड़ा, गाय का चारा, रजोवती स्त्री, तेल मालिश करवा कर आ रहा आदमी या अपने ही परिवार के लड़ते हुए लोग अगर आपको दिख जाते हैं तो यह भी अपशकुन होता है। नंबर उन्नीस, पति के लिए संकट। कौवा अगर अचानक आकर स्त्री के बालों पर बैठ जाता है तो यह उसके पति के लिए वित्तीय कठिनाइयों के दौर का परिचायक है। नंबर बीस, आर्थिक हानि। कौवे का बिना वजह शोर करना और तेज तेज आवाज़ें निकालना आर्थिक हानि दर्शाता है। नंबर इक्कीस, बारिश की सूचना। यदि आसमान बादलों से पूरी तरह घिरा हो और घर का पालतू जानवर बाहर जाने से घबराने लगे या मकड़ी किसी घर के बाहर अपना जाला बना ले तो यह आने वाले भारी वर्षा का सूचक है। नंबर बाईस। दोस्तों, आप कितना विश्वास करते हैं इन सब चीज़ों पर? हकीकत यह है कि अधिकांश लोग इन सब बातों को भ्रम मानते हुए भी इन पर विश्वास करते हैं। अनुभव में यह देखने में आता है कि कुछ शकुन अपशकुन पूरी तरह सटीक बैठते हैं और कुछ निरर्थक होते हैं। आप भी अपने अनुभव इकट्ठे कीजिए।
और झूठ सच में फ़र्क को पहचानिए। इस तरह की आप देखेंगे कि बहुत सी जगहों पर अफवाह फैलाई जाती है, लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो अफवाहें हैं उन पे हम सभी को ध्यान देने की ज़रूरत है और सच्चाई क्या है यह जानने की ज़रूरत है। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा साथ ही साथ घंटा बटन को दबा दें, जिससे हमारे वीडियो आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों, आप इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर देना।